हात्रोस केज सिकंद्रा राव तहसील के गाउं फुलरई मुगल गड़ी में दोचुलाई को सत्संग के दौरान मची भगदर में 121 मौतों के मामले में महिला आरूपी को चुन्याले संत्रिम जमानत मिल गई हैं गौर तलब है कि इस मामले में पुलिस ने कुल 11 आरूपी को गिरफतार करके जेल भेजा था इसमें से दो महिलाएं शामिल थे दो महिने से अधिक समय से आरूपी जेल में बंद हैं सेसन कोर्ट में आरूपी महिला की ओर से पैरवी करने वाले वरिष्ट अधिवक्ता प्रमोत कुमार शर्मा ने बताया कि मंजु देवी को हाई कोर्ट से जमानत मिल गई है और जल्द ही वो जेल से भी दिहा हो जाएंगी बता दे की हाफ त्रस में सत्संग के दौरान 121 मौत हो गई थी जिसके बाद काफी रोश व्याप्त हो गया था लोगों में इस पे कुछ लोगों पे फायार भी दर्जी की गई और 11 लोगों को हिरासत में लिया गया था जिसमें बताया जा रहा था कि दो महिलाएं भी थी अब एक महिला को उसमें जमानत मिल गई है एक महिला को जमानत मिल गई है तो वही उनके वकील ने बोला है कि अब हाई कोट से उन्हें जमानत मिल गई हो और जल्द ही वो जेल से भी रिया हो जाएंगे बदा दे कि एक सबसंग के दोरान कथा वाच्चा के पैर्च की मिट्टी को छूने के वज़े से ये भीशन हाथसा हुआ था और 121 लोगों को अपनी जान गवानी पड़े थी जिसके बाद दुस्तासन प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट हो गया है बराबर लोगों पर चानवीन के जाए थी और इस मामले में 11 लोगों पर मुकदमे दर्श वे थे 11 लोगों को हिरासत में लिया गया था जिनमें दो महिलाएं थी वही बताया जारा कि अधिवक्ता ने एक जमानत मिल गई है कोट से इस महिला को जमानत मिल गई है और जल्द ही वह जेल से भी रिहा हो जाएंगी फिलाल महिला कोट ने जमानत दे दी कि हैं लेकिन अभी भी वह जेल में ही है हात्रस में ये घटना हुई थी जिसके बाद 121 लोगों की मौत हो गई थी इने 121 लोगों की मौत की वज़ा बताई जारे थी कि जब स्वामी सत्संग के बाद वापस ठत्थान कर रहे थे तो लोगों ने उनके पैरों की रज छूने के लिए भगदर मच गई और जिस वज़ा से ये भीशर हाथसा हो गया और भगदर में 121 लोगों को अपनी जान गामानी पड़ी थी इससे पर आगे जानकारी देने के लिए हमारे साथ ननकुमार जुचके देखे आपको बतादे कि बीते साथरस के फुल्वाई गाउंसे पहले बाबा का जो सब्सक्रण समारू था सब्सक्रण समारू के बाद भगदर मची उसमें 111 लोगों की जो है दरबनास मौत हो गई ती जिसमें 11 आरूपियों को जो है जेल पहजा गया था जिसमें 9 पूर नहातार जो है जेल में नुद दीगी जे आखिर जो जमानत मिली है इन पे कौन कौन सी धाराएं शामिल थी जिसकी वज़ज़ से इने गिरफतार किया था और उसमें इनको जमाना दे दी गई है कोड़ दोरा देखे आपको बतादे कि जैसे ये भज़दर वची उसकी बास नंद कुमार जी जैसा कि बताया कि अब उनका कहना है कि वो जेल से भी रिहा हो जाएंगी तो क्या लगता है कि इनके उपर जो भी आरोप लगे हैं क्योंकि 121 मौते थी जिसके बाद काफी पवाल मशा था पूरे देश में लेकिन आप धीरे-धीरे कहीं ना कहीं आप आरो को जमानत मिलते दिख रही है तो यह कहां तक सही है देखे आपको बता है कि पूरी जटना को देखते हुए जो है उत्तर प्रदेश के मुक्रमती योगी आदितनात में जो है जो है गटन की जिसमें लगातार जो है नायक जो टीम है जिसमें हाई कोड़ाइट जास कर रहे ह कर रही है जैसे ही इन लोगों पर दोस्ति होगा तो मिस्के ठीक करी कानूमी कारवाई की जाएगी फिलहान जब पूर सुकर्व की जो है नायक चमिटी जहनता से जास कर रही है जिए जिनन कुमार आपको बहुत बहुत है थिन्रेवाद इस बीच लगनों से एक बड़ी खबर आ रही है आपको बता दे कि फ्राइम टीवी की खबर का असर देखने को मिला है लोहिया के गेट से क्रेन हटा दी गई ये खबर हमने बताई थी आपको प्राइम टीवी के माध्यम से खबर दिखाने से अस्पिताल परशासन में खलबली मच गई और आप क्रेन को अस्पिताल परिसवर से हटा दिया गया है बता दे कि आनन फानन में अस्पिताल परशासन ने क्रेन हटवा दी हमने ये खबर दिखाई थी आपको प्राइम टीवी के माध्यम से जहां अस्पिताल परिसवर में एक क्रेन छोड़ का ड्राइवर भाग गया था जिसकी वज़ह से काफी परशानी हो रही थी तमिरदार को और वहां पे आए हुए जितने भी लोग थे उनको परिशानी होती थी लेकिन खबर दिखाने के बाद बता दी कि ये खबर हमने दिखाई आपको प्राइम टीवी के माध्यम से जिसके बाद आनन पानन में जिलाब प्रशासन ने क्रेन हटवा दी है ये खबर का असर दे 10.45 पे रिलाइंस हाली पैट पहुंचेंगे ब्रुजेश पाठग ब्रुजेश पाठग बिनोबा जयनती के कायरक्रम में भी शामिल होने के लिए शाच अहाँ पोजाएंगे डिप्रिसियंग ब्रुजेश पाठग प्रात्मिक स्वासे केंद्र काम रिक्षन भी करेंगे 10.50 पुर्जाएंगे दोरे पर बारबजे स्वास विभाग के अधिकारियों से बैठग भी करेंगे वहीं आगरा में बाह में वाइरल बुखार का प्रकौब जारी है बतादे की स्रेयसी में मरीजों की लग रही है लंबी कतार चोटे चोटे बच्चे बुखार से परिशा हो रहे हैं पतादे कि बाश हेत्र में लगतार ये वाइरल बुखार फैल रहा है आगरा के बाग का ये खबर आपको दिखा रहे हैं जहां आगरा के बाग में लगतार वाइरल फीवर की वज़से बच्चों को परिशानी करने हो रही है और वही सीच्टी में मरीजों की लंब बतादे कि सियसी में मरिजों की लंबी-लंबी कतारे लग रही हैं बच्चों को एड़मिट कराने के लिए उनकी दवाईयों के लिए क्योंकि आगरा के बाह में बतादे की पूरे बाद शेत्रों में वाइरल फीवर का प्रकों बढ़ता जा रहा है जिसकी वज़ा से छोटे-छोटे मासूम बच्चे परेशान हो रहे हैं आगरा में लगातार ये बिमारी फैल रही है प्रशासन भी इसकी वज़ा से सकते में है बतादे की पुलिस प्रशासन और अस्पतार प्रशासन में हरकम मचा है जिसकी वज़ा से अस्पतालों में परि कानकारी ले गई है वाई लग्राओं से बड़ी खबर आ रही है आपको बता दे वावैद निर्माड पर ल्डीय का बुल्डोजर चला बीकेटी और चिनहट में ये बड़ी कारवाई की गई है ल्डीय द्वारा जहां बुल्डोजर चलाया जा रहा है गोमती नगर में भी अवैद निर्माड पर ल्डीय द्वारा कारवाई की गई है बता दे कि ल्डीय बुल्डोजर की कारवाई कर रहा है ल्डीय वीसी प्रतमेश कुमार की आदेश पर ये कारवाई की जा रही है ल्डीय जोन एक और पांच की टीम ने ये कारवाई की है बता दे अवैद नि पर रेल्ड ये बुल्डोजर चलवा रहा है वही लग्राओं से बड़ी खबर आ रही है आपको उप्तात है यूपी पुलस भरती परिक्षा के आंसर शीट आज जारी की जाएगी यूपी पुलस भरती प्रोनत्ती बोर्ड जारी करेगा आंसर शीट बड़ी अपडेट जहा 6244 पदों पर पाच चर्णों में भरती हुई थी उसकी आज आंसर शीट आने वाली है करीब और 40 लाख अभी अर्थियों ने यूपी पुलस भरती परिक्षा दी थी ये बड़ी अपडेट आपको बदा रहे जहां यूपी पुलस भरती परिक्षा के आज आंसर शीट जा किया सियार के हमले इसे बड़ रहत है जिसकी वजह से लोगों में भैव्याप था वन्वाल की तीम ने सियार को अपने कब्दे में ले लिया बता दे कि भिड़ीये के आतंग से लोग परिशान थे और इस बीच ये खबर आई की बदाई की यूपीट का अपने अदमना कर भेडिये की डर की वज़े से लोगों ने सियार पर हमला किया वहीं आपको बता दे कि सियार को अब बन में भाग की टीम ने अपने कबजे में ले लिया है इस वक्की बड़ी खबार संभद से आ रही है पत्रकार कपिल ठाकुप प्रक्रण में डियाईजी से मिले पत्रकार जोला चाप डॉक्टर के खलाफ कारवाई कराने का आदे आश्वाशन दिया डियाईजी ने वह जल्द कारवाई नहीं हुई तो सियम आवास की और कूच करेंगे पत्रकारों ने ऐसा कहा डियाईजी से जोला चाप डॉक्टर ने पत्रकार को धमकी दी थी जिसके बाद पत्रकारों में रोश व्याप्त हो गया था पत्रकार की घर में घुसकर तोड़ पोड़ भी की ग वहें कुशी नगर से बड़ी खबार पुलिस और पशुत तशकरों के बीच मुटभेड का मामला सामने आया है इस मुटभेड में दो पशुत तशकर घाल हो गए बता दे कि पुलिस ने जवाबी कारवाई में फाइरिंग की जिसमें दो अवैद तमंचा बदमाशों के प दो पशुत तशकरों को गोली लग गई जो घाल हो गए इस वाद की बड़ी खबर लगनौव से आ रही है दस नबबे के पास भीशन एक्सिडेंट बता दे कि यानि अंतृत कान ने मारी आइस्क्रीम ठेले को टकर यह बड़ी अपडेट दस नबबे से आपको बता दे सवार युवक और यूतियां और एक आइस्क्रीम ठेले को जाकर टकर मार दी टकर से आइस्क्रीम विक्रेता की मौके पर मौत हो गई पुलिस देकार सवार युवक यूतियों को गिरफतार कर लिया है ये बड़ी अपडेट आपको दिखा रहे हैं लखनों के दस नबबे का जहां गौतम पली ठाना शेत्र का ये मामला बताया जा रहा है हर शहर प्राइम रिपोर्टर वे फदाल इतना ही बाकी खबरों के लिए देखते रहे प्राइम ठीवी